Bihar Beltron data entry operator बहाली के लिए आप लोग का जो ऑनलाइन आवेदन है उसको अभी यहाँ पे शुरू कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए मैंने जो वेबसाइट है उसको यहाँ पे ओपन कर रखा है और जो लिंक है वो आप लोग यहाँ पे एक्टिव हो चुका है। यहाँ पे देख पाओगे registration link for B S E D C D O दो हज़ार चौबीस एप्लीकेशन फॉर्म, यानी कि आप लोग का जो है बिहार डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आप लोग का लिंक यहाँ पे एक्टिव कर दिया गया है। तो यहाँ से आप लोग जो ऑनलाइन आवेदन है उसको यहाँ पे कर सकते हैं। हालांकि दोस्तों आप लोग का जो लिंक है उसको यहाँ पे एक्टिव किया गया है। ऐसे में हो सकता है कि वेबसाइट ओपन होने में प्रॉब्लम हो, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है एक साथ यहाँ पे ट्राई करेंगे तो वेबसाइट में जो है थोड़ा सा आप लोग का दिक्कत हो सकता है। लेकिन अभी आप लोग यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। किस तरीके से आप लोग को अप्लाई करना है पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोग को यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप जो है पूरा जरूर देखेगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने जो beltron का वेबसाइट ओपन किया है। आप यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आइएगा तो यहाँ पे न्यूज एंड इवेंट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप लोग को देखने को मिल जाएगा। फरवरी बीस को यहाँ पे जो है आप लोग का लिंक एक्टिव किया गया है, registration link for B S E D C D O दो हज़ार चौबीस एप्लीकेशन फॉर्म। इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आप लोग का वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा और यहाँ पे आप लोग का लिंक दिया हुआ है। इस पे आप जब क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आप लोग का जो वेबसाइट है वो कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा और आप लोग यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले ऑनलाइन अप्लाई करने का जो लिंक है वो आपको कहाँ मिलेगा वो मैं आप लोग को बताता हूँ, जिससे कि आप डायरेक्टली जो है इस वेबसाइट पे आ सकते हैं और अपना आवेदन कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपको सबसे पहले अपने गूगल में जाना है और वहां पे लिखना है YTDC। आप यहाँ पे जो YTDC देख रहे हैं ये आप लोग अपने गूगल में लिखिएगा। सबसे पहला जो लिंक मिलेगा उस पर क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आना है। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा, ऊपर में ही आप लोग को देखने को मिल जाएगा beltron data entry operator vacancy 2024 link active. यहाँ पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगा। थोड़ा सा नीचे आइएगा, पूरा जानकारी आप लोग वहाँ पे देखने को मिल जाता है। पंद्रह मार्च तक आप लोग का जो आवेदन है वहाँ पे चलने वाला है, तो उससे पहले आप लोग आवेदन कर लीजिएगा। आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आने के बाद यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स का ऑप्शन मिलता है, फॉर ऑनलाइन अप्लाई का लिंक है, क्लिक पे आप क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से वेबसाइट आप लोग का ओपन हो जाएगा। नीचे आप लोग वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, इस पे जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो ये आप लोग का जो लॉगिन वाला पेज है वो डायरेक्टली यहाँ पे ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप लोग को अप्लाई करना होगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले जो है आप लोग को अपना एक रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए नीचे आप लोग को एक लिंक मिलता है, न्यू का यहाँ पे ऑप्शन होगा, रजिस्टर है का ऑप्शन है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से वेबसाइट यहाँ पे ओपन होगा। थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे इंतजार कीजिएगा, पेज आप लोग यहाँ पे लोड होगा। अब यहाँ पे जो आप लोग का फॉर्म है इस फॉर्म को आप लोग को भरना होगा, तब जाकर आप लोग यहाँ पे रजिस्ट्रेशन होगा। सबसे पहले यहाँ पे कुछ इस तरीके से आएगा, क्लोज आप लोग यहाँ पे करना है, फिर आप लोग को I agree पे टिक करना है, नीचे आना है। सबसे पहले यहाँ पे जो है कैंडिडेट का फर्स्ट नेम डालना है, फिर मिडिल नेम अगर है तो वो डाल सकते हैं, नहीं तो लास्ट नेम यहाँ पे लिखिएगा। फिर आप लोग को नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे देख पाओगे have you ever change name, यानी कि कभी आपने जो यहाँ पे नाम अपना बदला है तो यहाँ पे यस कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे नो कीजिएगा। अपना डेट ऑफ बर्थ डालिएगा, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ जैसे आप डालिएगा, मैं यहाँ पे आप लोग को डालकर दिखाता हूँ। जैसे आप लोग यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ अपना डालिएगा तो ऑटोमेटिकली जो है आप लोग का यहाँ पे शो कर देगा कि आपका उम्र कितना है। देखिए यहाँ पे तेईस साल दस महीना यहाँ पे शो कर रहा है, तो इतना हमारा उम्र है, तो ये आप लोग यहाँ पे शो कर रहा है। फिर यहाँ पे जेंडर आप लोग को सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी रहेगा वो आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे डालना है, दोबारा कंफर्म करना है मोबाइल नंबर। अगर कोई अल्टरनेट मोबाइल नंबर डालना चाहते हैं तो डाल दीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालना है।
कंफर्म करना है ईमेल आईडी, फिर यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे आपको क्लिक करना है। आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर जो है आपको यहाँ पे I agree का ऑप्शन मिलता है, इस पे आपको जो है टिक करना है। यहाँ पे ये जो कैप्चा दिख रहा है ये कैप्चा यहाँ पे डालकर जो है री वेरीफाई पे आपको क्लिक करना है। आप लोग का जो अकाउंट है वहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे डिटेल फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। तो जैसे आप लोग यहाँ पे कैप्चा डालकर री वेरीफाई पे क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके से आप लोग का शो कर देगा। यहाँ पे आप लोग का सारा डिटेल रहेगा कि आप लोग का जो है डेट ऑफ बर्थ क्या है, नाम क्या है, जेंडर क्या है, ये सारा डिटेल आप लोग का रहेगा। इसको आप लोग को चेक करना है। सब कुछ अगर आप लोग यहाँ पे सही रहता है तो आप लोग को जो है इस तरीके से टिक करते जाना है। टिक करने के बाद फिर यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन आएगा, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ओके पे आपको जो है क्लिक कर देना है। आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन है वहाँ पे हो जाएगा। आप लोग को एक जो है रजिस्ट्रेशन आईडी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, इसको आप लोग यहाँ पे कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद इसको जो है क्लोज करना है। क्लोज करने के बाद आप लोग को यहाँ पे जो अब आप लोग का फॉर्म है वो यहाँ पे फिल करना होगा। सबसे पहले यहाँ पे पर्सनल डिटेल आप लोग का आ जाएगा। गो टू एप्लीकेशन का यहाँ पे ऑप्शन है, इस पे आपको जो है क्लिक करना है। थोड़ा सा इंतजार कीजिएगा। इंतजार करने के बाद अब आप लोग का जो कुछ डिटेल है वो ऑटोमेटिकली फिल होकर आएगा। जो डिटेल आप लोग को यहाँ पे रजिस्ट्रेशन में डाला है वो आप लोग का ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। कुछ डिटेल आप लोग को यहाँ पे डालना होगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से दोबारा वेबसाइट आप लोग का ओपन होगा। थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे बहुत सारा डिटेल जो है वो आप लोग का ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पे अपना जो फादर्स नेम है वो आप लोग को डालना है। मदर्स नेम चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो उसको छोड़ सकते हैं। फिर आप लोग को यहाँ पे नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे पोस्ट का डिटेल आप लोग का आ रहा है तो ऑटोमेटिकली डाटा एंट्री ऑपरेटर यहाँ पे आ जाएगा। आप लोग यहाँ पे जो डेमोसाइल होगा वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। सबसे पहले नेशनलिटी इंडियन आप लोग को रहने देना है। फिर यहाँ पे are you domicile Bihar, अगर आप जो है बिहार के निवासी हैं तो यस कीजिएगा, अगर नहीं है तो आप नो कीजिएगा। रिजर्वेशन कैटेगरी अगर कोई आप लोग का पड़ता है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं, नहीं तो मेरा जनरल है तो यहाँ पे you are लिखेंगे। उसके बाद आप लोग को नीचे आना है, यहाँ पे डेमोसाइल सर्टिफिकेट यानी कि अब आप लोग का जो आवासीय प्रमाण पत्र है उसका डिटेल आप लोग को यहाँ पे डालना होगा। डेमोसाइल सर्टिफिकेट में सबसे पहले आप लोग का अथॉरिटी यहाँ पे बताना होगा कि कहाँ से आप लोग का जो डेमोसाइल सर्टिफिकेट है वहाँ पे जनरेट हुआ है। उसके बाद यहाँ पे मंथ और ईयर बताना है कि कब आप लोग का जो है डेमोसाइल सर्टिफिकेट बना है यानी आवासीय बना है। फिर सीरियल नंबर यहाँ पे लिखना है, यानी कि जो भी आवासीय रहेगा उसका पूरा नंबर आप लोग यहाँ पे लिख देना है। यहाँ पे जैसे कि अगर आप लोग का जो है आरओ लेवल से बना है तो वो आरओ आप यहाँ पे लिख दीजिएगा, सीओ लेवल से बना है तो सीओ लिख दीजिएगा, जो भी आप लोग का रहेगा वो आप यहाँ पे लिख दीजिएगा। फिर आइडेंटिफिकेशन डिटेल आप लोग को यहाँ पे डालना है, यानी कि कोई मार्क्स है, कहीं पे कटा हुआ निशान है या फिर कोई तिल है तो वो आप लोग को यहाँ पे लिखना है। फिर यहाँ पे आप लोग को सेलेक्ट करना है कि अपना आइडेंटिफिकेशन टाइप आप यहाँ पे क्या लगाना चाहते हैं, PAN card, driving licence, voter ID card, passport, जो भी आप लोग यहाँ पे लगाना है वो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे जो है इस फॉर्म को फिल करने के लिए पैन कार्ड लगाऊंगा तो पैन कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डालना है, पैन कार्ड पे जो नाम है वो नाम डालना है, इसको आप लोग को टिक करना है और सेव एंड नेक्स्ट पे आपको जो है क्लिक कर देना है। मैं जो है फिल करता हूँ, उसके बाद नेक्स्ट करके आपको दिखाता हूँ। अब जैसे आप लोग यहाँ पे जो है सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, एडिशनल डिटेल का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे अगर आप विकलांग हैं तो यस कीजिएगा, नहीं तो आप लोग यहाँ पे नो कीजिएगा। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे जो है आपको क्लिक करना है। अब आप लोग यहाँ पे कम्युनिकेशन डिटेल डालना होगा, जैसे कि आप लोग का जो फुल एड्रेस है वो एड्रेस आप लोग यहाँ पे लिखना है। ऊपर में आप लोग को परमानेंट एड्रेस डालना है और नीचे कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डालना है। मान लीजिए आप लोग का जो घर है वो कहीं और है, आप रह कहीं और रहे हैं, तो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो रहेगा जहाँ पे आप रह रहे हैं वो एड्रेस आप लोग वहाँ पे डालना है और सेव एंड नेक्स्ट पे जो है आपको क्लिक करना है। यहाँ पे एड्रेस लाइन वन लिखना है, एड्रेस लाइन टू अगर कुछ है तो यहाँ पे डाल सकते हैं, नहीं तो अपना डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड डालकर जो है आप लोग को सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो मैं जो है इसको फिल कर लेता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखाता हूँ। अब कम्युनिकेशन डिटेल डालने के बाद नेक्स्ट आप लोग का जो ऑप्शन आएगा वो आप लोग का क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के बारे में यहाँ पे पूछा जाएगा। तो सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे जो है मैट्रिक का अपना डिटेल डालना होगा। आप लोग का जो बोर्ड का नाम है, जैसे कि बिहार बोर्ड है तो बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे स्कूल का नाम लिखना है। उसके बाद यहाँ पे परसेंटेज था, सीजीपीए था, जो भी रहेगा वो आप लोग को यहाँ पे डालना है। मेरा परसेंटेज है तो परसेंटेज यहाँ पे डालेंगे। कितना नंबर आप लोग का आया है, मैक्सिमम कितना नंबर आप लोग का था वो आप लोग को यहाँ पे बताना है, और कब आप लोग यहाँ पे टेंथ पास किए हैं वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। फिर यहाँ पे उसी तरीके से जो है एसेंशियल क्वालिफिकेशन आप लोग को बताना है। जैसे कि यहाँ पे ट्वेल्थ का आप लोग का जो क्वालिफिकेशन है वो आप लोग यहाँ पे बताना है, तो ट्वेल्थ हम यहाँ पे डाल देंगे। तो यहाँ पे अपना जो बोर्ड का नाम है वो आप लोग को लिखना है, कॉलेज का नाम लिखना है, अपना सब्जेक्ट यहाँ पे सेलेक्ट करना है, जैसे कि आप लोग का साइंस है, आर्ट्स है, कॉमर्स है, जो भी था वो आप लोग को बताना है। फिर यहाँ पे जो है परसेंटेज या फिर सीजीपीए वो सेलेक्ट करना है, कितना नंबर आया है वो आप लोग को बताना है, मैक्सिमम कितना नंबर का था, परसेंटेज ऑटोमेटिकली आ जाएगा, और ईयर ऑफ पासिंग यानी कब आप यहाँ पे ट्वेल्थ पास किए हैं वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। फिर टाइपिंग मीडियम आप लोग को बताना है कि आप हिंदी में टाइपिंग देना चाहते हैं या फिर इंग्लिश में टाइपिंग देना चाहते हैं। अगर हिंदी इंग्लिश दोनों आप यहाँ पे देना चाहते हैं तो दोनों आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। मान लीजिए मेरा इंग्लिश है तो इंग्लिश यहाँ पे सिर्फ डालेंगे। फिर आप लोग को नीचे आना है। नीचे आने के बाद अगर आप यहाँ पे जो है बी एस डी एम वाला कोर्स किए हुए हैं यानी के वाई पी कोर्स किए हुए हैं तो वो कोर्स का आप लोग यहाँ पे डिटेल डालना होगा। जैसे कि अगर आप यहाँ पे जो है ए डी सी ए किए हुए हैं तो ए डी सी ए का डिटेल डालिएगा, वन ईयर कंप्यूटर कोर्स यहाँ पे आप लोग को जो है सेलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ पे मान लीजिए के वाई पी किए हुए हैं तो सेकंड वाला ऑप्शन आप यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा। मान लीजिए मैं यहाँ पे जो ए डी सी ए किया हुआ हूँ तो ए डी सी यहाँ पे डालेंगे। फिर इंस्टीट्यूट पासिंग फ्रॉम यानी कि किस इंस्टीट्यूट से आप लोगों ने यहाँ पे जो है ए डी सी ए किया है वो आप लोग को बताना है। उसके बाद यहाँ पे इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज और नोट यानी कि इंस्टीट्यूट आप लोग का रिकॉग्नाइज है या फिर नहीं है वो आप लोग को यहाँ पे बताना है। तो यस करना है या फिर नो करना है, जो भी आप चाहें यहाँ पे कर सकते हैं। मान लीजिए यस आप लोग यहाँ पे कर देना है। फिर जब आप यहाँ पे पास किए हैं वो आप लोग यहाँ पे बताना है, मंथ और ईयर वो आप लोग यहाँ पे बता देना है। फिर आप लोग नीचे आइएगा, अगर कोई हायर क्वालिफिकेशन है, मान लीजिए अगर आप यहाँ पे जो एक डिग्री किए हुए हैं तो आप वो आप लोग वहाँ पे बताना है, और कुछ अगर आप लोग के पास क्वालिफिकेशन है तो वो आप लोग को बताना है, और सेवन नेक्स्ट पे जो है आपको क्लिक कर देना है। मैं यहाँ पे फिल करता हूँ, उसके बाद आगे आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे आप लोग अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालकर सबमिट करते हैं, अब नेक्स्ट स्टेप में आप लोग का जो है टेस्ट सिटी यहाँ पे आ जाएगा, यानी कि आप कहाँ कहाँ पे एग्जाम देना चाहते हैं आप लोग को प्रीफरेंस वाइज यहाँ पे बताना है। यानी कि मान लीजिए जहाँ पे आप लोग जो है एग्जाम देने का ज़्यादा यहाँ पे मन बनाए हुए हैं वहाँ पे आप लोग को जो है एक नंबर पे रखना है। मान लीजिए कि मैं यहाँ पे जो है पटना एक नंबर पे रखता हूँ, फिर दो नंबर पे आप लोग को बताना है कि जहाँ पे आप लोग जो है जा सकते हैं, जहाँ पे आप एग्जाम दे सकते हैं, तो मैं यहाँ पे जो है मुजफ्फरपुर कर देता हूँ। थर्ड पे हम यहाँ पे जो है भागलपुर कर देते हैं। फिर यहाँ पे सेवन नेक्स्ट पे आपको जो है क्लिक कर देना है।
अब सेवन नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट और पेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग को जो है अपना जो पासपोर्ट साइज फोटो है वो आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है। क्लिक है टू अपलोड का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके आप लोग को अपना एक पासपोर्ट साइज जो फोटो है वहाँ पे अपलोड करना है। अगर फोटो में कुछ प्रॉब्लम आता है, जैसे कि साइज का आप लोग का प्रॉब्लम आ जाता है या फिर कुछ भी दिक्कत आता है, तो ऐसे में आप कर क्या सकते हैं, आप सीधे वाई टी वेबसाइट पे आइएगा। यहाँ पे इंपॉर्टेंट टूल्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से वेबसाइट ओपन होगा और यहाँ पे आप लोग को जो है कंप्रेस इमेज का ऑप्शन मिलता है। इस पर जब आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग जो अपना इमेज का साइज है उसको यहाँ पे कम कर सकते हैं। तो कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं है, आप इस तरीके से अपना जो साइज है उसको यहाँ पे कम कर सकते हैं। फिर यहाँ पे अपलोड your scan signature का यहाँ पे ऑप्शन है, क्लिक पे क्लिक करके आप यहाँ से अपना जो एक सिग्नेचर है उसको यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को आवासीय अपना अपलोड करना होगा डेमोसाइल में। फिर टेंथ का जो सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना है, टेंथ का मार्कशीट आप लोग को अपलोड करना है। फिर एसेंशियल क्वालिफिकेशन का जो सर्टिफिकेट है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करना है, जो कि ट्वेल्थ का आप लोग का रहेगा। फिर यहाँ पे जो ट्वेल्थ का आप लोग का मार्कशीट है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करना है। फिर वन ईयर जो आप लोग का कंप्यूटर कोर्स का यहाँ पे सर्टिफिकेट है वो आप लोग यहाँ पे अपलोड करना है। एडीसीए वाला या फिर केवाईपी लगाए हैं तो केवाईपी वाला आप लोग को अपलोड करना है। फिर अगर और कोई आप लोग का डॉक्यूमेंट है तो वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। फिर आप लोग को नीचे यहाँ पे शो कर देगा, आपका नाम आ जाएगा, कितना आप लोग को पेमेंट करना है। जैसे यहाँ पे हमारा एक हज़ार रुपये लग रहा है तो एक हज़ार यहाँ पे पेमेंट करेंगे। फिर यहाँ पे ऑनलाइन आप लोग को जो सेलेक्ट करना है, ये सारा कुछ आप लोग को टिक करना है। ये कैप्चा यहाँ पे डालकर जो है प्रीव्यू पे क्लिक करना है, आप लोग का पूरा जो प्रीव्यू है वहाँ पे आ जाएगा। और फिर आप लोग यहाँ पे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद आप लोग का पेमेंट का ऑप्शन आएगा, आप लोग को पेमेंट करना है और इस तरीके से आप लोग यहाँ पे जो पेमेंट है वहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग को फॉर्म फिल करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप मैंने आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। गरीब वीडियो पसंद आए तो लाइक इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर इस वीडियो को ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।